सारी सेविंग ख़त्म हो गई। उसके बाद हमारा बहुत ही हम कह सकते हैं साबुन शैम्पू तक के लाले पड़ गए थे। कितनी बदसूरत दिखती है हस्बैंड, कितना स्मार्ट दिखता है। उन्होंने बोला अभी तो नई नई शादी हुई है और वो वीडियोस बना रही है, आप फिर से अपना चैनल बनाते हो तो आपके कोख में पल रहा बच्चा मर जाएगा। टिकटॉक हमारा ओपन किए और देखे कि हमारी बहुत सारी वीडियोस मिलियन में गई हुई है। तो उन्होंने मुझे कॉल किया। आज हमारे यूट्यूब पे तीन लाख सब्सक्राइबर हैं और मौज पे 2.6 मिलियन है, फेसबुक पे। नमस्कार, मैं जिया। आप लोग हमें jiya shashwat roy के नाम से जानते होंगे। मैं एक बिहार की बहुत ही मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करती हूँ। हमारी शादी बहुत ही कम उम्र में हो गई थी क्योंकि हमारी दादी की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब रहा करती थी। तो उन्हें था कि हमारी पोती की शादी जल्द से जल्द हो जाए और एक अच्छे परिवार में हो जाए। और 2019 में हमारी शादी हो गई। अभी हमारे तीन साल हो रहे हैं शादी के। उसके बाद हमारे पति की जॉब चली गई। ये चीज़ मुझे पता था कि वो जॉब छोड़ चुके हैं, ये मुझे शादी से पहले पता था क्योंकि हमारी शादी से पहले बात हुआ करती थी और उन्होंने मुझसे पूछकर ही जॉब छोड़ी थी। उन्होंने मुझसे बोला कि मैं जॉब छोड़ दूंगा क्योंकि मैं अभी जो जॉब कर रहा हूँ उससे बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। तो मैंने बोला कि ठीक है, आप जो आप जॉब छोड़ दो। उसके बाद हमारा बहुत ही हम कह सकते हैं साबुन शैम्पू तक के लाले पड़ गए थे। ये बात मैंने किसी से शेयर नहीं की, यहाँ तक कि हमने अपनी फैमिली को भी नहीं बताया था कि हमारे हस्बैंड की जॉब छूट चुकी है क्योंकि हमारी माँ हार्ट पेशेंट है। तो मुझे पता था कि उन्हें ये बात पता चलेगी तो बहुत ज़्यादा उनको तकलीफ़ होगी। बचपन से ही लड्डू गोपाल को बहुत ज़्यादा मानती हूँ, बहुत ज़्यादा उनकी पूजा करती हूँ। तो एक बार पतिदेव ने हमारी देख ली ये हालत और उन्होंने एक बार बाथरूम गए उस तो देखा यहाँ तो कुछ भी नहीं है, साबुन शैम्पू कुछ भी नहीं है, हमारे फेस वॉश में पूरा पानी भरा हुआ था। तो उन्हें बहुत बुरा लगा, वो बहुत ज़्यादा रोए। मैंने अपने पति को रोते हुए देखी तो मुझे बहुत ज़्यादा बुरा फील हुआ। तो मैंने भगवान से शिकायत बहुत ज़्यादा की कि अभी तो हमारी शादी हुई है और हमारे हस्बैंड इतना ज़्यादा रो रहे हैं, मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है। मैंने ऐसी क्या गलत की आपके साथ, क्या गलत क्या किसके साथ मैंने बुरा किया जो हमारे साथ ऐसा हो रहा है। और मैं ये कह के बहुत ज़्यादा रोने लगी और रोते रोते मैं सो गई। और जब मैं सो के उठी ना तो फिर मुझे मेरे पति ने बताया कि हमारी जॉब लग चुकी है, मुझे कॉल आया है चंडीगढ़ में हमारी जॉब लग चुकी है। और जैसा इन्होंने सोचा भी नहीं था उससे अच्छी पैकेज इनको मिली और फिर ये जॉब के लिए चंडीगढ़ चले गए और मैं घर में रह गई क्योंकि हमारी सास की पोस्टिंग हो चुकी थी तो वो दूसरे शहर में जा चुकी थी। तो हमारे ससुर जी बहुत ज़्यादा बीमार रहते थे तो मैं ससुर की देखभाल के लिए घर में रुक गई और बहुत ज़्यादा मैं बोर हो रही थी घर में और कोई भी नहीं थे। तो मैं उस टाइम टिकटॉक चलता था तो मैं टाइम पास के लिए टिकटॉक बस बनाया करती थी। और जैसे कि हमारी बात होती थी हमारे हस्बैंड से, तो मैं कुछ वीडियो कॉल का रिकॉर्ड करके 15 से 20 सेकंड का वो डाल देती थी और उसमें बॉलीवुड का सॉन्ग लगा के बस डाल दिया करती थी। उस टाइम मुझे बिल्कुल भी नहीं पता था कि व्यू क्या होते हैं, फॉलोअर्स क्या होते हैं, कुछ भी मुझे नहीं पता था। और एक दिन मैंने ऐसे ही अपने हस्बैंड को बताया कि मैं टिकटॉक पे वीडियोस बनाया करती हूँ, तो मेरे हस्बैंड ने मना किया कि ऐसा मत किया करो, अगर तुम हमारे वीडियो कॉल को रिकॉर्ड करके अपने टिकटॉक पे डालोगी तो फिर मैं तुमसे अच्छे से बात नहीं कर पाऊँगा जैसे मैं ओपनली तुमसे बात करता हूँ। तो मैंने बोला कोई बात नहीं, आप मुझे देखना ही मत, मैं आपको ब्लॉक कर देती हूँ। फिर मैंने उनको ब्लॉक कर दिया। आ, फिर आ, कुछ दिनों बाद ऐसा हुआ कि मैंने उनको अनब्लॉक कर दिया, मैंने उनको अनब्लॉक कर दिया। फिर मैं सोची कि वो तो टिकटॉक वगैरह यूज़ करते हैं नहीं, क्योंकि उतना Social Media वगैरह वो यूज़ नहीं करते थे, स्पेशली टिकटॉक तो बिल्कुल भी नहीं यूज़ करते थे। तो एक दिन पता नहीं कैसे हुआ, पतिदेव टिकटॉक हमारा ओपन किए और देखे कि हमारी बहुत सारी वीडियोस मिलियन में गई हुई है। तो उन्होंने मुझे कॉल किया और मुझे तो लगा वो मुझे बहुत ज़्यादा डांटेंगे, लेकिन वो बहुत ज़्यादा खुश थे। और उसके बाद उन्होंने मुझे बताया कि ऐसे टाइटल डाला करो, ऐसे वीडियोस बनाया करो। फिर वो जैसे कुछ काम किया करते थे, जैसे कि अकेले रहते थे वो, तो अपनी खाना कभी कुछ बना रहे कुछ बना रहे तो जिया तुम रिकॉर्ड करो। आ, फिर मैं ऐसा करके डालती थी। अब बहुत सारे लोग अच्छे अच्छे कमेंट करते थे कि आप साथ आओ, फिर साथ में वीडियोस बनाओ। तो फिर कुछ दिनों बाद हम लोग साथ आए, हमने बहुत अच्छी अच्छी वीडियो बनाना स्टार्ट की। हमारे मतलब कुछ ही दिनों में हमारे सात लाख फॉलोवर हो गए। और सरकार ने कुछ दिनों में जैसे हमारे साढ़े सात लाख फॉलोवर्स हुए, सरकार ने बैन कर दिया टिकटॉक। हमारे Bihar में होता है कि बहू जो होती है कोई Social Media पे एक्टिव नहीं हो सकती। मुझे बहुत कुछ सुनना पड़ा, लोग बहुत कुछ कहा करते थे, अभी तो न्यू न्यू शादी हुई है, ये वीडियोस बनाती है, मार्केट जाती है, बहुत कुछ बोला। हमारी सास कहीं दूध लेने जाया करती थी बगल में, तो एक लेडी ने माँ को कहा कि आपकी बहू वीडियोस बनाती है। तो माँ ने बोला हाँ वीडियो बनाती है, मुझे पता है। तो उन्होंने बोला अभी तो नई नई शादी हुई है और वो वीडियोस बना रही है। तो माँ बोली हाँ, अगर उसकी वीडियो बनाने से कोई, पहले मुझे ये बताओ आपकी उसकी वीडियो में कोई अश्लीलता हो? तो उन्होंने बोला नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है। तो माँ ने बोला कि अगर उसकी वीडियो बनाने से आपके ख़ानदान में किसी को कोई प्रॉब्लम हो रहा है, आपके ख़ानदान में किसी को प्रॉब्लम हो रहा है, आपके ख़ानदान में किसी की बदनामी हो रही है, तो अभी बोलो मैं अभी उसको वीडियो बनाना बंद करवा देती हूँ। अगर नहीं हो रही है तो आप कौन होते हो बोलने वाले, मुझे पता है हमारी बहू है तो आपको क्या दिक्कत है। तो उस दिन से किसी ने कुछ नहीं बोला, जो भी बोलते थे पीठ पीछे बोलते थे। जब हमारा टिकटॉक भी बैंड हो गया तो बहुत लोगों को खुशी हुई, बहुत लोग खुश हो रहे थे। हमारे फैमिली के लोगों को क्या कह सकते हैं, जब हमारी फैमिली के खुश होते हैं तो बहुत तकलीफ होती है अंदर से, लेकिन फिर भी हमने हार नहीं माना। और उसके बाद लेकिन उन्हें ये चीज़ नहीं पता था कि ये हमारे लिए वरदान साबित हो सकता है। उसके बाद मैंने यूट्यूब स्टार्ट कर दिया और कुछ ही दिनों में हमारे अच्छे खासे सब्सक्राइबर हो चुके थे और मैंने अच्छी खासी अर्निंग भी स्टार्ट कर दी थी।
और कुछ दिनों बाद ऐसा कुछ हुआ कि हम एक के साथ, जैसे हमने इंस्टाग्राम भी स्टार्ट कर दिया था, वहाँ भी सेम फॉलोवर हो चुके थे जितने हमारे यूट्यूब पे थे। कुछ प्रॉब्लम की वजह से हमारा इंस्टाग्राम और यूट्यूब दोनों डिलीट हो गया। फिर हमें बहुत ज़्यादा बुरा लगा, लेकिन फिर मैंने फिर से स्टार्ट कर दिया और फिर से मैंने चैनल बनाए। बहुत सारे लोग हमारे बारे में नए नए वीडियोस बना रहे थे, उन्हें लग रहा था कि मेरा दूसरा चैनल है, लेकिन फिर से मैंने वीडियो डाली कि मेरा चैनल डिलीट हो चुका है, ये मेरा न्यू चैनल है। उसके बाद मैंने फिर से स्टार्ट की और जब हमने अपनी नई चैनल बनाई और सूचना दिया लोगों को कि हमारा चैनल डिलीट हो गया है, तो कुछ लोगों ने इतना बेहुदा कमेंट किया जो मैं आपको बताने से भी डर लगता है, लेकिन मैं फिर भी बता रही हूँ। कुछ कह सकते हैं हमारे आस पड़ोस के ही कुछ लोग थे, उन्होंने कमेंट किया अगर आप फिर से अपना चैनल बनाते हो तो आपके कोख में पल रहा बच्चा मर जाएगा। तो मुझे ये सुन के बहुत ख़राब लगा, मैं रोई भी, मैं सोची कि मैं नहीं बनाऊंगी चैनल फिर से। लेकिन हमारे पति ने हमारा बहुत सपोर्ट किया, उन्होंने बोला कि ऐसे कमेंट करने वाले ऐसे ही होते हैं, उसके कहने से कुछ भी नहीं होगा और तुम चैनल बनाओ और तुम अपनी वीडियोस बनाओ, कुछ नहीं होगा। फिर मैंने अपनी कंटिन्यू रखी जर्नी को। भगवान की कृपा देखिए, आज हमारे यूट्यूब पे तीन लाख सब्सक्राइबर हैं और मौज पे 2.6 मिलियन है, फेसबुक पे साढ़े आठ लाख फॉलोवर है, इंस्टाग्राम पे साढ़े तीन लाख फॉलोवर है। अच्छे खासे फॉलोवर्स तो मुझे मिले ही, साथ में मुझे अच्छी खासी अर्निंग भी स्टार्ट हो गई थी, जिससे कि मैं सारे सपने पूरे कर रही थी। अभी तक तो आप लोगों को लग रहा है अभी तक तो आप लोगों को लग रहा होगा ये बहुत आसान है, मैंने आसानी से फेम कमा लिया, लेकिन ये मेरे लिए बहुत ही मुश्किल था क्योंकि मैं बहुत का मैंने बहुत ताने सुने, बहुत लोगों से बहुत कुछ सुना, लेकिन मैं अपना जर्नी कंटिन्यू रखी। बहुत लोगों से तो ये भी सुना कि कितनी बदसूरत दिखती है हस्बैंड, कितना स्मार्ट दिखता है, बहुत कुछ सुना, मैं उतना बता नहीं सकती, लेकिन हमारे हस्बैंड हमारे लिए एक खंबे के तरह खड़े रहे और हमेशा सपोर्ट किया उन्होंने मुझे। अंत में मैं आपसे यही कहना चाहूँगी, अगर आप कोई भी काम स्टार्ट करते हो तो आपके खिलाफ बहुत लोग खड़े होंगे, बहुत भद्दा भद्दा कमेंट करेंगे, बहुत कुछ कहना चाहेंगे, आपको डाउन फील करवाना चाहेंगे, आपको अपने फैमिली वाले से दूर करना चाहेंगे, लेकिन आप अपने लक्ष्य पे टिके रहो। अगर आप हमेशा अपने लक्ष्य पे रहोगे, आपको क्या करना है आप अगर सोच लोगे तो आप कभी भी नहीं झुकोगे, आप अपनी मंजिल को ज़रूर पाओगे। और जो लोग आपकी आलोचना करेंगे, मजाक उड़ाएंगे, आज वही लोग हमारे वीडियोस देख करके वही काम स्टार्ट कर रहे हैं और दूसरों को हमारी पहचान दे रहे हैं कि वो हमारे जान पहचान के हैं। अंत में मैं आपसे यही कहना चाहूँगी कि आपके लिए आपका परिवार मैटर नहीं करता है, आप कहाँ से बिलोंग करते हो ये मैटर नहीं करता है, आपके परिवार का बैकग्राउंड मैटर नहीं करता है, बस मैटर ये करता है कि आपका लक्ष्य क्या है। अगर आप अपने लक्ष्य की तरफ काम करोगे तो सफलता ज़रूर मिलेगी आपको।